ये सब लिप्स्टिक्स हैं और ये मैं हलो एवर्यवन वेलकम बैक टू माय चैनल कैसे हैं आप सब मेरा नाम है मौनिका यादव और स्वागत है आपका हमारे चैनल हैश्टेग कुका ब्यूटी वर्ड में सो गाइस आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ मीडियम टू डस्की स्किन के लिए कुछ लिप्स्टिक शेड्स और फैस्टिव सीजन के लिए बहुत ही बढ़िया रहेंगी तो मैंने कुछ अलग से लिप्स्टिक्स निकाली है जो कि मैं बिना मेकप के या मेकप के साथ बहुत जादा सुंदर लगती है और यह सब लिप्स्टिक है यह मैं आपके साथ शेयर करूंगी इस वीडियो में अगर आपको वीडियो पसंद आएगा तो सब्सक्राइब करना मेरे चानल को साथने बेल बटन है उसे हिट भी कर लेना और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो मेक शूर इसको बिग थाम्स अप देना अगर आप लाइक करते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है तो जादा बाते नहीं करते हैं चलते हैं अपनी वीडियो की लेट्स के बाता दूंगी और साइट पे आप उसका स्वाच देख लेना स्वाच मैं कोशिश करूँगी कि मैं डेल लाइट में ही आपको करके दिखा दूंगी चलो सबसे पहले मैं आपको लिप्स्टिय दिखा देती हूँ कौन-कौन सी है मेरे पास तो मैंने न ऐसा नहीं है कि सिरफ सस्ती रखी है या सिरफ महंगी रखी हुई है बहुत जादा महंगी कोई भी नहीं है सबी रेड और मैरून कलर तो नहीं लगाते है ना फैस्टिव सीजन में तो मिक्स सा मैं आपको कलेक्शन दिखा रही हूँ तो सबसे पहले मैं आपको दिखा रही हूँ यह डेली लाइफ और फिफ्टी टू की लिक्विड लिप्स्टिक है शेड है S.L.C.020 वैंप वैंप आप नाम याद रखना यह शेड है यह लिक्विड लिप्स्टिक है और मैट है बिलकुल इसमें आपको 7ml प्रोड़क्ट मिलता है वो बहुत जादा कमफर्टेबल भी लगता है लिप्स में काफी जादा लाइट वेट भी है तो यह है Maybelline Super Stain Matte Ink Liquid Lip Color शेड है 115 Founder यह बहुत ही सुन्दर डार्क पिंक जो शेड होता है और यह अगर आपकी डसकी स्किन टोन भी आना तो यह बहुत सुन्दर लगता है इवन कि आप उइली भी खा लोगे ना तब भी यह नहीं उतरती है इसका MRP है 650 तो 5ml प्रोड़क्ट मिलता है और यह बहुत जादा लाइट वेट है वन स्वाइप में आपको अच्छा सा कलर पे उफ मिल जाए यह सेवन सीज का डूओ लिप कलर और आपको इसके एक साइड पे बुलेट लिप्स्टिक मिलती है और दूसरे साइड पे आपको मिलता है लिक्विड लिप्स्टिक और यह दो और शेड बहुत ही जादा सुन्दर है डाक मेरून थोड़ा सा बीच में ब्राउन का भी हिंट है तो चाहिए अप लिक्विड लिप्स्टिक लिगा है यह बुलेट लिप्स्टिक लिगा है दोनों का सीम है शेड एगदम और यह देखिए यह इसका शेड है परून पीच में थोड़ा सा ब्राउन का हिंट है और बहुत सुन्दर कलर है तो इसका MRP सिरफ 250 रुपीज है इसको एमाजन से मंगवाया था इवन कि इसका जो बुलेट शेड है वो भी बहुत ही अच्छा है देखो मैं आपको दिखा देती हूं यहां पे स्वाज कर देत जो पे सेम ही शेड है लेकिन थोड़ा सा थोड़ा सा लाइट लगता है विकॉज अफकोर्स यह उतना मैट नहीं है यह है इनसाइड का नौन ट्रांसफर लिकुड लिप कलर और इसमें यह शेड खरीदा है और यह शेड भी बहुत ही सुन्दर डाक पिंक श मिरूनी शेड है इसका भी मैं आपको सुच दिखाती है इस शेड में थोड़ा सा ना पिंक का हिंट आता है तो यह है यह इनसाइड का शेड यह भी बहुत जादा लाइट वेट है इसकी MRP I think 100 रुपीज है स्टिफ सीजन के लिए यह वाला शेड बहुत ही अच्छा है इसका नेक्स मैं कितना सुन्दर है एकदम डाक चोकलेटी मरूनी शेड है आपने कुछ भी नहीं लगाया हुआ अपने फेस पे और आपने यह लिप शेड लगाया हुआ है तो आपको कुछ भी लगाने की जोचनी पड़ेगी यह बहुत जादा सुन्दर लगता है थोड़ा सा वैंपिश लुख देता विकॉज यह काफी ज़दा डाक है लेकिन यह कलर बहुत जादा सुन्दर लगता है यह नॉन ट्रांसफर है क्रियों ट्रांसफर बिलकुल भी नहीं होता अपके साथ कर रही हूँ वह भी एक क्रियों है और यह है क्रियों मार्स का यह क्रियों जयना वो मेरे सब्सक्राइब करने के थोड़ी देर बाद बहुत अच्छा मैट हो जाता है और ट्रांसफर प्रूफ हो जाता है यह है ब्लू हेवन की हाइपर स्टेस सुपर मैट लिप्स्टिक दिरती है इस तरह के बुलेट में और इसमें मेरा शेड है वेलवेट मैरून इसकी एमरपी है 300 रूपीज लेकिन ऑनलाइन आपको सस्ता मिल जाएगा तो कहां पे स्वाच करूं तो मैं यहां पे स्वाच करके सब्सक्राइब को दिखा दरती है यह देखो थी सुंदर शेड है मेरे को इतना ज्यादा पसंद है और विदाउट नेकप भी अगर आप लगाएंगे तो यह बहुत अच्छा लगेगा रस्टी ब्राउन सा कलर होता है वैसा है यह बहुत अच्छी ओपेक फिनिश मिल जात अगर आपके स्किंटोन मेरे जैसी है ना तो बहुत अच्छे लगे क्यों विकॉस मैंने सभी सब्सक्राइब को दिखा दी हैं बहुत अच्छे लगते हैं मैं इन सभी लिप्स्टिक्स को विदाउट मेकप भी अपलाई करती हूँ तब भी यह बिल्कुल भी वाश आउट नहीं करते हैं और गंदा बिल्कुल भी नहीं लगता है कोई भी चटक नहीं लगता है रंग सभी के सबीर जो शेड्स है ना वह बहुत सुंदर लगते हैं अगर कोई भी वीडियो सजेशन रहे ना गाइस तो जरूर में इसको बताना मैं पूरी-पूरी कोशिश करूँग अपने फ्रेंड फैमिली के साथ जिनको भी आपको लगता है कि इस वीडियो की नीड है उनको देखना चाहिए उनको कोई रेकमेंडेशन चाहिए तो आप इस वीडियो को जरूर जादा से जादा शेयर कीजिए और अगर आपको मेरे वीडियो देखना पसंद है तो प्ली